नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विनोद और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MS Word के व्यू टैब के zoom block और विंडोज़ ब्लॉक के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं zoom block की। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा जूम का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे, जिसमें सबसे पहले आप देख सकते हैं जूम के आपको परसेंटेज दिखाई दे रही है, यानी कि आप अपने डॉक्यूमेंट्स को कितने परसेंट जूम करके देखना चाहते हैं, आप यहाँ पर केवल उसको टिक करेंगे और यहाँ पर ओके पे क्लिक करेंगे, उतना परसेंट आपका डॉक्यूमेंट यहाँ पर जूम हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं नेक्स्ट जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर पेज विथ है। पेज विथ को सिलेक्ट करके जैसे आप यहाँ पर ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं पेज का जो भी विथ होगा वो प्रॉपरली यहाँ पर लेफ्ट और राइट साइड से एडजस्ट हो जाएगा और प्रॉपरली आपको डॉक्यूमेंट दिखाई देगा। इसी तरीके से अगर आप इसके नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें टेक्स्ट विथ की, तो इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी हमारा स्पेस यहाँ पर दिखाई दे रहा है और यहाँ पर भी स्पेस हमें दिखाई दे रहा है। अगर हम इसको सिलेक्ट करके ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये दोनों ही स्पेस आपके खत्म हो जाएंगे और आपका केवल डॉक्यूमेंट आपको प्रॉपर दिखाई देगा। अगर आपका लेफ्ट और राइट मार्जिन में काफ़ी ज़्यादा स्पेस रहता है तो उस स्पेस को आप जूम करके आराम से डॉक्यूमेंट को रीड कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें वॉल पेज की, इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो इसकी जो मिनिमम परसेंटेज होती है वो 43% के आसपास जूम करके आपको दिखाई देगा, लगभग इस तरीके से। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर मैनी पेजेस को सिलेक्ट करके यहाँ पर ओके करते हैं तो आपके जितने भी पेजेस डॉक्यूमेंट होंगे वो सारे आपको एक साथ यहाँ पे दिखाई दे जाएंगे। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर 100% पे क्लिक करेंगे तो 100% पे आपका डॉक्यूमेंट आपको इस तरीके से दिखाई देने वाला है। इसी तरीके से अगर हम बात करें वन पेज की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको सिंगल वन पेज आपको दिखाई दे रहा है। मल्टीपल पेजेस पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको मल्टीपल पेजेस व्यू में आपको आपका डॉक्यूमेंट दिखाई देगा। इसी तरीके से अगर आप पेज विथ को सिलेक्ट करेंगे तो जैसा कि मैंने आपको इसी ऑप्शन में बताया था कि यहाँ पर पेज विथ के हिसाब से आपका डॉक्यूमेंट एडजस्ट हो जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट ब्लॉक की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो नेक्स्ट ब्लॉक है वो है विंडोज। विंडोज में सबसे पहला ऑप्शन है आपका न्यू विंडो। न्यू विंडो पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं उसकी डुप्लीकेट विंडो आपके सामने यहाँ पर रिप्रेजेंट हो जाएगी। इसी तरीके से एक ही डॉक्यूमेंट की आप जितनी भी डुप्लीकेट विंडो यहाँ पर बनाना चाहें आपको केवल इस पर क्लिक करना है, उसकी उतनी डुप्लीकेट विंडोज यहाँ पर अपने आप कॉपी होती चली जाएंगी। अब ये सारी विंडोज अगर आप एक साथ अरेंज करके देखना चाहते हैं तो आपको केवल नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, अरेंज ऑल पर। जैसे आप अरेंज ऑल पर क्लिक करेंगे तो आपकी जितनी भी विंडोज यहाँ पर होगी वो सारी विंडोज आपको यहाँ पर एक साथ दिखाई दे जाएंगी। इसके बाद हम यहाँ पर इसे मैक्सिमाइज कर लेते हैं। मैक्सिमाइज करने के बाद आप देख सकते हैं आपका जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो स्प्लिट विंडो। स्प्लिट विंडो का मतलब होता है कि आपका ये जो डॉक्यूमेंट है आप इसको दो भागों में विभाजित करके रीड करना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए अभी हमारा जो पहला डॉक्यूमेंट है यहाँ पर आप देख सकते हैं पेज नंबर वन पे रेंट एग्रीमेंट लिखा हुआ है।
और नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करेंगे तो पेज नंबर दो पर इसकी टर्म्स एंड कंडीशंस लिखी हुई है। अब हम चाहते हैं कि पेज नंबर वन को और पेज नंबर दो को या पेज नंबर वन के साथ साथ हम पेज नंबर तीन पर जो भी कंडीशन लिखी है दोनों को एक साथ देखना चाहते हैं, तो उस सिचुएशन में या तो आपको यहाँ से स्क्रॉल करना पड़ेगा। स्क्रॉल करके आप पहले पेज नंबर वन का डॉक्यूमेंट देखेंगे और उसके बाद पेज नंबर तीन के या दो का आप यहाँ पे डॉक्यूमेंट देख सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि दोनों ही दोनों डॉक्यूमेंट आपको एक साथ दिखाई दे तो उसके लिए आप यहाँ पर स्प्लिट विंडो को सिलेक्ट करेंगे। जैसे आप स्प्लिट विंडो पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका सेम डॉक्यूमेंट दो भागों में यहाँ पर विभाजित हो जाएगा। यानी आप देख सकते हैं आपको पेज नंबर वन यहाँ पर दिखाई दे रहा है और इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर स्क्रॉल करके पेज नंबर दो पर कोई भी डॉक्यूमेंट रीड करना चाहते हैं तो आप आसानी से दोनों ही डॉक्यूमेंट्स को एक साथ एक ही विंडो पर रीड कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप रिमूव स्प्लिट पर क्लिक करेंगे तो आपका जो डॉक्यूमेंट था, जो स्प्लिट हुआ था, वो यहाँ से हट जाएगा। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है व्यू साइड बाय साइड। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके दोनों ही document side by side view में आपको दिखाई देंगे। यहाँ से भी आप इस डॉक्यूमेंट को रीड कर सकते हैं और यहाँ से भी इस डॉक्यूमेंट को रीड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप एक डॉक्यूमेंट को यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे तो दूसरा डॉक्यूमेंट अपने आप यहाँ पर स्क्रॉल होता चला जाएगा। अगर आप किसी विंडो को यहाँ से बड़ा या छोटा कर लेते हैं और उसके बाद आप इसे वापस से रिसेट वाले बटन पर क्लिक करते हैं तो ये वापस से आपकी उसी पोजीशन में एडजस्ट हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपका जो स्क्रॉल बटन है, अगर आप एक डॉक्यूमेंट को स्क्रॉल कर रहे हैं और, और दूसरा डॉक्यूमेंट यहाँ पर स्क्रॉल ना हो तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रॉलिंग का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। इस पर आपको सिंपल क्लिक कर देना होगा। इस पर जैसे आप क्लिक कर देंगे तो आप एक डॉक्यूमेंट को यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे तो दूसरा डॉक्यूमेंट यहाँ पर स्क्रॉल नहीं होगा। और इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्विच विंडो का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर से जिस विंडो को आप यहाँ पर ऊपर करना चाहते हैं, यानी ऊपर रखना चाहते हैं, रीड करना चाहते हैं, उस पर आपको सिंपल क्लिक कर देना है, वो डॉक्यूमेंट आपका यहाँ पर रिप्रेजेंट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप ms word के जूम टैब और विंडोज ब्लॉक का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।